चलिए दोस्तों, ये हमारा पांचवा वीडियो है जो कि बाल विकास और शिक्षण शास्त्र का वीडियो है। सभी साथी जो हमारे वीडियो को लाइव देखते हैं, सभी साथी जुड़ जाएं ताकि हम लाइव सेशन शुरू कर सकें। दोस्तों, आज के इस टॉपिक में वृद्धि और विकास से जुड़े जो टॉपिक है उस पर चर्चा करेंगे। विकास के सिद्धांत के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। यदि आप छत्तीसगढ़ के हैं, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी हैंड राइटिंग नोट्स आप खरीद सकते हैं। हैंड राइटिंग नोट्स आप कैसे परचेस करें, तो इसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में हम एक कांटेक्ट नंबर दे देंगे, आप वहां से हमारी जो नोट्स है परचेस कर सकते हैं। चार विषय की नोट्स दो सौ सत्तर रुपये में आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। तो बिल्कुल चलिए दोस्तों, हम सीधे वीडियो पर आते हैं। हमारा आज का जो टॉपिक है वृद्धि और विकास, बिल्कुल मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक हम लेके चल रहे हैं ताकि आपको सीटेट की जो पूरी तैयारी है हमारे ही चैनल से मिल सके। देखिए, वृद्धि और विकास। <coughs> तो वृद्धि और विकास होता क्या है? वृद्धि जिन्हें अभिवृद्धि भी कहते हैं और विकास, वृद्धि को growth बोलते हैं और विकास को development बोलते हैं। ठीक है, वृद्धि को growth बोलते हैं और विकास को development बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अभी इनको हम डिटेल से समझें तो देखिए, अभिवृद्धि या वृद्धि एक तरफ है और एक तरफ विकास को हमने रखने का प्रयास किया है। तो अभिवृद्धि या वृद्धि क्या है? तो जब हमारे शरीर की संरचना या आकार बढ़ना शुरू होता है तो उसे वृद्धि कहते हैं। <coughs> ठीक है, अर्थात वृद्धि में क्या होता है? शरीर की संरचना, शरीर का आकार, उनकी बनावट जब बदलता है, ठीक है, या बढ़ने लगता है तो ये क्या है आपका वृद्धि कहलाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में आता है विकास। तो विकास क्या है? यह हमारे मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक, बौद्धिक पक्षों में परिपक्वता आती है तो उसे विकास कहते हैं। ठीक है, वृद्धि क्या है? शरीर की वजन बढ़ना, लंबाई चौड़ाई, ये वृद्धि से मापते हैं। और विकास क्या है? शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, ये सभी चीजें विकास के अंतर्गत आता है।
उसके बाद देखिए अगला पॉइंट है, वृद्धि का जो स्वरूप है बाह्य होता है। बाह्य कहने से क्या तात्पर्य है दोस्तों? वृद्धि को हम देख सकते हैं, जैसे किसी बालक या बालिका की लंबाई बढ़ रही है, पहले वो तीन साल की उम्र में उनकी हाइट जितनी थी, पाँच साल में हम देखेंगे उनकी हाइट बढ़ जाती है ना, अर्थात उसे हम देख सकते हैं, जान सकते हैं, हाँ इसकी इसकी लंबाई बढ़ रही है, इनका वृद्धि हो रहा है, ठीक है। यही क्या है, बाह्य होता है, अर्थात हम बाहर से उसको पहचान सकते हैं, देख सकते हैं, जान सकते हैं वृद्धि को, ठीक है। लेकिन विकास क्या होता है? विकास का जो स्वरूप है आंतरिक तथा बाह्य दोनों होता है, ठीक है। आंतरिक जैसे किसी के दिमाग बढ़ रहा है, हम उसको देख नहीं पाते कि उसका दिमाग बढ़ रहा है, ठीक है। उसका जो मस्तिष्क बढ़ रहा है उसको भी हम देख नहीं पाएंगे कितना होशियार हो रहा है पहले की तुलना में, हम इसको भी बिल्कुल नहीं देख पाते, ये विकास में होता है, लेकिन यह बाह्य भी होता है, ठीक है। उसके बाद आता है वृद्धि कुछ समय बाद रुक जाती है। देखिए दोस्तों, एक उम्र होती है शरीर के बढ़ने की, शरीर की लंबाई, मोटाई, वजन बढ़ने की एक उम्र होती है। एक निश्चित समय आने पर इनकी जो वृद्धि है क्या हो जाती है, रुक जाती है, ठीक है। लेकिन विकास क्या होता है, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। मान लीजिए कि हम 60 साल की एज हो गई है हमारी, ठीक है, तो हम 60 साल की उम्र में भी सीख सकते हैं। हमारा मानसिक विकास 60 साल की उम्र में भी होता है, हम सीखते जाते हैं। सीखना अर्थात ये मानसिक है, है ना दोस्तों। तो क्या है, हमारी उम्र का मतलब नहीं होता सीखने से, और सीखना क्या है, विकास के अंतर्गत आता है, ठीक है, मानसिक प्रक्रिया होती है। तो इस तरह से क्या है, विकास जीवन पर्यंत चलने वाली एक प्रक्रिया होती है, ठीक है। उसके बाद अगले पॉइंट को देखें तो देखिए, वृद्धि क्रम के अनुसार नहीं चलता, ठीक है। वृद्धि क्या है, क्रम के अनुसार नहीं चलता है। जैसे कभी लंबाई बढ़ता है तो कभी भार बढ़ने लगता है, है ना। वृद्धि का एक निश्चित क्रम नहीं होता, वृद्धि बिल्कुल क्रम से नहीं चलता। कभी किसी बालक की यदि हम बात करें तो कोई पहले मोटे होने लगता है, उनकी हाइट नहीं बढ़ती, तो किसी बालक की हाइट बढ़ता है और एक, एकदम पतला दुब, दुबला टाइप का हो जाता है, बांस जैसे बढ़ने लगता है, लेकिन उस, उसके शरीर में बिल्कुल मोटापा नहीं होती, एकदम पतला दुबला होता है। तो किसी की मोटाई बढ़ती है तो किसी की हाइट बढ़ती है, ठीक है। इस प्रकार क्या है, लंबाई बढ़ता है तो कभी भार बढ़ता है, ठीक है। लेकिन ये विकास क्या है, विकास एक निश्चित क्रम में होता है, ठीक है। विकास का एक निश्चित क्रम होता है, उसी क्रम में ही मनुष्य का जो विकास है वह होता है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए यहाँ अगले पॉइंट की तरफ हम बढ़ें तो वृद्धि क्या है, दिशाहीन होता है। ठीक है, वृद्धि दिशाहीन होता है, इसकी कोई दिशा नहीं होती। अर्थात वृद्धि में होता क्या है, पहले कभी मोटाई भी बढ़ जाती है, कभी हाइट भी बढ़ जाती है, लेकिन एक दिशा में नहीं होता। जबकि विकास क्या है, एक निश्चित दिशा में होता है। ठीक है, विकास की दिशा निश्चित होती है, एक निश्चित दिशा में विकास होता है। वृद्धि को हम जो माप कर सकते हैं, मापन कर सकते हैं, जैसे लंबाई है, लंबाई को मापा जा सकता है, बालक के हाइट को मापा जा सकता है, अर्थात वृद्धि को हम माप सकते हैं। लेकिन विकास की जब हम बात करते हैं दोस्तों, विकास का सीधे मापन करना संभव नहीं है, क्योंकि विकास को मापने के लिए इसमें क्या होता है, इसे केवल मानसिक विकास का ही मापन किया जा सकता है। वृद्धि की हम बात करें तो अगले पॉइंट में देखिए, वृद्धि केवल परिमाणात्मक होती है, केवल इसको परिणाम के रूप में हम प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन जो विकास है परिमाणात्मक होती है, साथ ही साथ गुणात्मक भी होती है। वृद्धि क्या है, वृद्धि होने पर किसी विकास भी हो सकता है और नहीं भी। देखिए किसी बालक की वृद्धि हो रही है, बालक की हाइट बढ़ रही है, बालक की मोटाई बढ़ रही है, तो उनका दिमाग भी बढ़ सकता है या दिमाग नहीं भी बढ़ सकता है। ठीक है, दोनों कंडीशन आपके वृद्धि में हो सकती है। लेकिन बात करें हम विकास में, ठीक है, बात करें हम विकास में, तो विकास वृद्धि के बिना भी संभव है। जरूरी नहीं कि आपकी हाइट बढ़े तभी दिमाग बढ़ेगा, जरूरी नहीं कि आपकी मोटाई बढ़े तभी दिमाग बढ़ेगा। एक बौना व्यक्ति भी इंटेलिजेंट हो सकता है, ये है विकास। ठीक है दोस्तों, तो बहुत ही सटीक तरीके से वृद्धि और विकास को आप समझ सकते हैं। वृद्धि और विकास के बाद में हम अगला जो टॉपिक है फ्रेंड्स, vikas k ayam। तो vikas k ayam पर हम चर्चा करें तो देखिए, इसे हम विकास को प्रभावित करने वाले कारक भी मान सकते हैं। विकास के जो आयाम है, बहुत सारे आयाम होते हैं। ठीक है, जैसे देखिए इसमें अलग-अलग पॉइंट्स के माध्यम से मैं आप सबको बताने का प्रयास किया हूं। उसको आप देखिए, शारीरिक विकास, ठीक है दोस्तों, शारीरिक विकास होता है, गत्यात्मक विकास भी होता है। ठीक है, शारीरिक विकास, गत्यात्मक विकास, मानसिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक विकास, संवेगिक विकास, नैतिक विकास, ये तमाम चीजें, तमाम जो पॉइंट्स है आपका विकास के आयाम हैं। ठीक है, तो शारीरिक विकास होता क्या है, तो देखिए शारीरिक विकास को सुनिश्चित करने के लिए मिड डे मील लाया गया। मिड डे मील योजना आप सभी सुने होंगे, जो कि छत्तीसगढ़ सहित तमाम राज्यों में मध्याह्न भोजन के नाम से प्रसिद्ध है। हमारे छत्तीसगढ़ की हम बात करें या अन्य राज्यों की बात करें तो मध्याह्न भोजन जो दोपहर में बालकों को भोजन प्रदान किया जाता है, वही क्या है आपका मिड डे मील के अंतर्गत आता है। इसका जो उद्देश्य है, बच्चों की जो शारीरिक विकास है, तो शारीरिक विकास हो सके, इसके लिए आपका क्या है, मिड डे मील लाया गया। ठीक है, उसके बाद क्या है दोस्तों, देखिए गत्यात्मक विकास क्या है। तो गत्यात्मक विकास, गत्यात्मक विकास को समझें तो इसकी जो डेफिनेशन को समझना जरूरी है। देखिए, यह एक तरह से बालक के शारीरिक विकास से जुड़ा हुआ है। ठीक है, बालक की शारीरिक विकास, शरीर जितना विकसित होगा क्या है, उतना ही हम गति से संबंधित कार्य कर सकते हैं। जैसे देखिए, यह मसल्स की क्षमता और उनके कंट्रोल करने से संबंधित है। ठीक है, तो मसल्स, जो शरीर की मसल्स हैं, है ना, उसकी जो क्षमता है, ठीक है, और उसको कंट्रोल करना, उसको नियंत्रित करने से संबंधित आता है आपका गत्यात्मक विकास। ठीक है, यहां से क्वेश्चन बनता है दोस्तों, इसको आप अच्छे से समझें। अब ये जो गत्यात्मक विकास है, यह दो प्रकार से होता है। क्या क्या होता है देखिए, एक है स्थूल क्रियात्मक कौशल और दूसरा आता है आपका सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल। स्थूल क्रियात्मक कौशल और सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल, ये जो क्रियात्मक है गति से संबंधित कौशल है। यदि बात करें स्थूल क्रियात्मक कौशल की, तो चलना, दौड़ना, कूदना, पैरों से प्रहार करना, ठोकर लगाना, ये सब क्या है आपका स्थूल क्रियात्मक कौशल के अंतर्गत आता है, है ना। एक बालक चलना सीखता है, दौड़ना सीखता है, कूदता सीखता है, पैरों से प्रहार, ठोकर लगाना, अर्थात हाथ पैर की जो क्रियाएं हैं, पैरों की क्रियाओं से बड़े-बड़े जो काम है, ठीक है, स्थूल काम, बड़े-बड़े जो काम हैं वो करने लगता है, वो कौशल गति से संबंधित कौशल अर्जित करने लगता है, तो स्थूल क्रियात्मक कौशल के अंतर्गत ये आता है। बात करें हम सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल की, तो इसके अंतर्गत हाथों और उंगली की क्रियाओं को सीखते हैं। जैसे हाथों से वस्तुओं को उठाना, हाथ का उपयोग करके छोटी-छोटी कार्य करना, ये करना बालक सीखते हैं, तो वो क्या है आपका सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल के अंतर्गत आता है।
तो देखिए एक एग्जाम्पल जिसमें तीन साल का बच्चा चीजें आसानी से उठा सकता है। बच्चा चार साल का होता है तो रंगीन पेंसिल को पकड़ सकता है और पांच साल का जो बच्चा है चित्रों को चीजें पहचान कर, कर सकता है। चित्र अगर उनके सामने रखी जाए उनकी पहचान कर सकता है। यहाँ तक कि छोटी मोटी चित्र बनाकर उसमें रंग भरना भी जो है पांच साल का बालक सीखने लगता है। तो इस प्रकार क्या है आपका जो सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल जिसमें हाथों की उंगलियों से क्रियाएं बालक सीखते हैं। ठीक है, ये तो रहा दोस्तों आपका शारीरिक कौशल और गत्यात्मक कौशल। अगला जो इसमें बिंदु आता है निकल करके वो है देखिए मानसिक या संज्ञानात्मक विकास। ठीक है, विकास के आयाम में अगला पॉइंट आता है मानसिक या संज्ञानात्मक विकास। जब विकास होता है तो मानसिक होती है, अर्थात दोस्तों हम सीखते हैं, ज्ञान अर्जन करते हैं, सोचने समझने की जो गुण है बालकों में आने लगती है, अर्थात उनका मानसिक या संज्ञानात्मक विकास होने लगता है। सामाजिक विकास, विकास किस प्रकार से होता है? जब बालक समाज में समाज के लोगों के साथ उठता बैठता है तो वहां लोगों के साथ परस्पर अंतःक्रिया करता है, जिससे उसमें सामाजिक विकास होता है। संवेगिक विकास, तो संवेगों का जो विकास है, चौदह प्रकार के संवेग आप सभी जान रहे हैं। मैकडूगल ने चौदह प्रकार के जो मूल संवेग है उनकी बात बताई है। तो इनका भी जो विकास है होने लगता है। चौदह संवेग के बारे में हम आने वाले समय में पढ़ेंगे, यहां से भी क्वेश्चन एक आपका एग्जाम में बनता है दोस्तों। ठीक है, उसके बाद आता है एक विकास, नैतिक विकास। नैतिक विकास से तात्पर्य है क्या सही है और क्या गलत है। ठीक है, क्या सही क्या गलत, इसके बारे में जब बालक एहसास होने लगता है, बालक को जानने लगता है कि मैं ये काम कर रहा हूं ये सही है या गलत है, जब ऐसी उनके मन में धारणा निर्मित हो जाती है, सही गलत की पहचान हो जाती है, तब उसके उसमें जो है उस बालक में नैतिक विकास का जो गुण है विकसित होने लगता है दोस्तों। ठीक है, उसके बाद में हमारा जो अगला पॉइंट आता है, देखिए बाल विकास का जो सिद्धांत है। ठीक है, तो बाल विकास के क्या सिद्धांत होते हैं?
जितने वीडियो हम बता रहे हैं अत्यंत ही महत्वपूर्ण वीडियो है दोस्तों। हम बहुत जल्दी क्लासेस कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रतिदिन दो वीडियो सेशन आपके लिए लाइव रखी जा रही है, जिसमें मॉर्निंग आठ बजे और इवनिंग पाँच बजे की जो सेशन है वो चलेगी। दोस्तों, हम दोपहर में इसलिए क्लास नहीं ला सकते क्योंकि हमें भी अपना जो ड्यूटी है वहाँ ईमानदारी से निभाना होता है, इसलिए मॉर्निंग और इवनिंग में एक एक क्लास हम आपके लिए रोज लाते रहेंगे ताकि आपकी सीटेट की जो पूरी डिटेल से जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। एमसीक्यूज भी हम करवाएंगे। तो चलिए अब इस टॉपिक पर डिस्कस करें तो बाल विकास के सिद्धांत क्या है। ठीक है, अनेकों सिद्धांत हम बाल विकास के अंतर्गत पढ़ते हैं दोस्तों। ये हमारा पहला सिद्धांत देखिए, समान प्रतिमान का सिद्धांत। <coughs> क्या है? समान प्रतिमान का सिद्धांत। तो समान प्रतिमान कैसे है, तो इसको समझिए। प्रत्येक जाति अपनी जाति के अनुरूप के विकास के प्रतिमान का अनुकरण या अनुसरण करती है। ठीक है, कोई भी जाति है, कोई भी वर्ग है, कोई भी समाज है, ठीक है, वह अपने ही समाज के नियमों का अनुसरण करता है। ठीक है ना, आप जैसे जिस भी समाज में, चाहे आप यादव हो, चाहे आप देवांगन हो, चाहे आप धीवर हो, चाहे आप कंवर हो, जो भी समाज के व्यक्ति हो, ठीक है, तो आपका जो नियम है उसी समाज के अनुरूप रहेगा, है ना। उस समाज का क्या नियम है, चाहे वह नियम आपका विवाह संस्कार से जुड़े नियम हो, चाहे किसी भी अन्य चीजों से जुड़े हुए नियम हो गए, आप अपने ही समाज के जो नियम है, ठीक है, उसको फॉलो करते हैं। तो यही क्या है आपका सामाजिक प्रतिमान का सिद्धांत कहलाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले सिद्धांत पर हम आए तो दूसरा सिद्धांत, इसको देखिए क्या है ये सिद्धांत, तो विकास का सिद्धांत। ठीक है, दूसरा क्या सिद्धांत है दोस्तों, ये है हमारा विकास का सिद्धांत। तो विकास का क्या सिद्धांत है, विकास की दिशा सिर से पैर की ओर चलती है। यहां से क्वेश्चन बना हुआ है एक नंबर का, ठीक है, यहां से क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है। विकास किस दिशा में चलता है, ऐसे प्रश्न आता है, तो सिर से पैर की तरफ चलती है। और इसी को क्या बोलते हैं, दिशा मस्तकाभिमुखी बोलते हैं। ठीक है, अगर विकास मध्य से शुरू होकर बाहर की ओर चले तो उसे दुर्भिमुख कहते हैं। तो ये क्या है आपका विकास का दिशा सिद्धांत कहलाता है। अगले सिद्धांत पर आए दोस्तों, देखिए थर्ड ऑप्शन में है, थर्ड सिद्धांत है निरंतरता का सिद्धांत। निरंतर आप सभी जानते हैं, निरंतर चलने वाली मतलब सतत, लाइफ टाइम, हमेशा, ठीक है। तो निरंतर होता क्या है, विकास कभी न रुकने वाली प्रक्रिया है। देखिए विकास कभी ना अर्थात सतत प्रक्रिया है, जीवन पर्यंत तक चलते रहता है। जब तक हमारे हृदय में सांस है, जब तक हमारे शरीर में सांस है, ठीक है, तब तक क्या है, विकास होते रहता है। विकास हमेशा होगा। वृद्धि तो एक निश्चित समय तक, हमारी हाइट एक निश्चित समय तक बढ़ेगी, हमारी मोटाई एक निश्चित समय तक बढ़ेगी, है ना। लेकिन विकास जो है जीवन पर्यंत चलता है। एक 80 साल का बुजुर्ग 7 साल के छोटे से बालक से भी सीख सकता है, ठीक है। सीखने की कोई उम्र नहीं होती, विकास की कोई एक निश्चित उम्र नहीं है, लिमिटेशंस नहीं है, विकास अनलिमिटेड है, ठीक है दोस्तों। तो भी क्या है, विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो कि जीवन पर्यंत चलने रहता है। हाँ, इसमें होता क्या है, वह केवल गति पर डिपेंड है, अर्थात किसी का विकास जल्दी होता है तो किसी का विकास धीरे धीरे होता है, ठीक है। उसके बाद चौथा है, देखिए, सामान्य से विशिष्ट क्रियाओं का सिद्धांत। तो क्या है, विकास हमेशा सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, जैसे उठना, बैठना, चलना, दौड़ना। देखिए सामान्य से विशिष्ट, सामान्य अर्थात सिंपल सिंपल। देखिए जब एक बालक शिशु के रूप में पैदा होता है, ठीक है, उसको चलना नहीं आता, अब वो धीरे से क्या है, वो सामान्य काम है, सोया हुआ है, लेटा हुआ है, पैदा होने के बाद में धीरे धीरे वो बड़ा होने लगता है, और बड़ा होने के बाद में क्या है, वो उठना सीखता है, बैठना सीखता है, ठीक है, चलना सीखता है। तो ये क्या है, उस विशिष्ट कार्य, कठिन से कठिन उसमें स्किल्स आने लगती है, ठीक है। तो यही क्या है आपका सामान्य से विशिष्ट का सिद्धांत, ठीक है दोस्तों। चौथा के बाद पांचवा पॉइंट देखिए, तो पूर्वानुमान का सिद्धांत। पूर्वानुमान आप सभी समझ रहे हैं, पूर्वानुमान अर्थात क्या चीज होने वाला है उसका अनुमान यदि हम होने से पहले लगा लें तो वो क्या है, पूर्वानुमान कहलाता है, ठीक है ना। तो विकास पूर्वानुमान होता है क्योंकि हम पहले से ही अनुमान लगा सकते हैं कि विकास किस दिशा में ज्यादा होगा। <coughs> देखिए एक छोटा सा बालक जो कि 5-6 साल का होता है, उसको देखकर जान लोगे कि इसका विकास कौन से क्षेत्र में होगा। कई बालक शरारती होते हैं, बदमाश हो गए, हम शुरू से बता देते हैं, हाँ ये बालक बदमाश होने वाला है, इनका दिमाग ज्यादा चलता है, ये बालक होशियार होगा, है ना। तो क्या है, विकास पूर्वानुमान पर आधारित होता है, इसीलिए विकास में पूर्वानुमान का सिद्धांत भी काम करता है, ठीक है। उसके बाद अगला इसमें देखिए एक और बिंदु है, एकीकरण का सिद्धांत। तो विकास में क्या है, जब किसी काम को करने के लिए हम अपने हाथों पैरों का उपयोग करते हैं एकीकृत करने के लिए, ठीक है, सभी चीजों का जब हम उपयोग करके काम को करते हैं वही क्या है आपका एकीकरण कहलाता है। तो इस प्रकार विकास के अनेकों सिद्धांत है दोस्तों, इसे आप याद रखेंगे। हम कोशिश कर रहे हैं कि बहुत ही अच्छे तरीके से, सरल से सरल तरीके से आपको समझा सकें। अब लास्ट में इंपॉर्टेंट फैक्ट पर एक नजर, एक झलक। देखिए बच्चे का जो विकास है, ठीक है, एक झलक डालिए। बच्चे के विकास में अनुवांशिकता और वातावरण दोनों महत्वपूर्ण है। यहां से प्रश्न बना हुआ है दोस्तों, ठीक है। बच्चे का जब विकास होता है तो अनुवांशिकता और वातावरण, अनुवांशिकता अर्थात हमारे पिता कैसा था, पिता की हाइट कैसे थी, उन वह कितना मोटा था, ठीक है, वो काला था या गोरा था, ये चीजें क्या है, एक बालक पर प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो क्या है, अनुवांशिकता का प्रभाव तो पड़ता ही है, साथ ही साथ वातावरण किस वातावरण में है, अर्थात उनके जो पारिवारिक पृष्ठभूमि कैसी है, अच्छा खाता पीता घर का है तो सही पोषण आहार मिलेगा बॉडी को, है ना, सही पोषण आहार मिलेगा तो क्या है, बालक में सभी प्रकार का विकास अच्छे से होगा। लेकिन अगर बालक को सही आहार, सही पोषण तत्व नहीं मिल पाए तो क्या है, बालक का विकास अवरुद्ध हो जाता है। इस प्रकार से क्या है दोस्तों, बालक का विकास जो है अनुवांशिकता और वातावरण, इन दोनों चीजों पर प्रभाव पड़ता है, ठीक है, ये अति महत्वपूर्ण बिंदु है, ठीक है। उसके बाद अगला है देखिए, सभी तरह का जो विकास है अलग-अलग होती है, ठीक है, सभी तरह का विकास, चाहे बात करें हम शारीरिक विकास की, मानसिक विकास की, सामाजिक विकास की, संवेगात्मक विकास की, बौद्धिक विकास की, ठीक है, तो सभी विकास क्या है, बिल्कुल अलग-अलग होती है, ठीक है। उसके बाद अगला पॉइंट आता है, विकास रेखीय नहीं होता। देखिए कई बार क्वेश्चन में यह ऑप्शन आता है, विकास होता है सतत प्रक्रिया, रेखी, वक्री, ये चीजें। तो ऑप्शन में जब रेखी कभी नहीं होगा, याद रखेंगे दोस्तों, विकास कभी भी रेखीय नहीं होता, ठीक है, वह कभी भी सीधी रेखा में नहीं चलता, बस विकास की जो प्रक्रिया है धीमी या तेज हो सकती है, ठीक है। तो ये तो रहा इंपॉर्टेंट फैक्ट। तो इस तरह हमने इस वीडियो में क्या-क्या पढ़ लिया दोस्तों, इंपॉर्टेंट फैक्ट पर डिस्कस किया, विकास के आयाम पर डिस्कस किया, साथ ही साथ वृद्धि और विकास के बारे में हमने पढ़ा। ये जो चीजें या जितने भी टॉपिक आज के सेशन में हमने चर्चा किया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है दोस्तों। आपकी कोई भी डाउट्स है तो कमेंट में पूछें, जिस टॉपिक को आप बोलेंगे कि सर हमें ये वाला टॉपिक समझाइए, उसी टॉपिक को हम चलेंगे।
हमारा उद्देश्य है सी टेट में जो भी टॉपिक आपसे नहीं बन रहा है, जरूरी नहीं है कि हम कुछ किसी भी किसी भी चीज को लेकर क्रम से चलें दोस्तों, ठीक है। आप बताते चलें कि आपको पढ़ना क्या है, कौन से कॉन्सेप्ट आपको समझ में नहीं आया है, क्योंकि हम कोशिश करेंगे कि उसी जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, उसी कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट को लेकर हम आपको बता सकें, पढ़ा सकें, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई लाइव सेशन के साथ। तब तक जय हिंद।